हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं HDFC bank में जॉब्स के बारे में। तो दोस्तों देखिए यहां पर 2024 में HDFC bank में अगर आप चाहते हैं जॉब करना और बैंकिंग सेक्टर में अपने कैरियर को बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में आप अप्लाई कर सकते हैं जॉब के लिए अगर आप एक फ्रेशर हैं या फिर आप एक एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं तो दोनों ही एलिजिबल हैं यहाँ पर अप्लाई करने के लिए। और अगर आपने ट्वेल्थ पास आउट की है या फिर आपने किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन की है, ठीक है, वो बीए हो सकती है, बीबी हो सकती है, बीकॉम हो सकता है या फिर कोई भी ग्रेजुएशन है तो आप एलिजिबल हैं, आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसीज रहने वाली हैं। मैं आपको दोनों तरीके से बताने वाला हूं कि अगर आपको ऑनलाइन जॉब के लिए अप्लाई करना है 2024 में, आप चाहते हैं HDFC bank में जॉब करना तो कैसे आप ऑनलाइन अप्लाई करके जॉब को ले पाएंगे, एंड अगर आप चाहते हैं ऑफलाइन मोड से अप्लाई कर HDFC bank में जॉब लेना तो वो आप किस तरीके से कर पाएंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल सके तो एक भी पार्ट को स्किप मत कीजिएगा, एक एक चीज आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाली है। और साथ में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि इंटरव्यू किस तरीके से आपको इंटरव्यू के लिए जाना है, ठीक है, कैसे प्रेजेंट होना है और वहां पर कौन से इंटरव्यू के लिए क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, और बैंकिंग सेक्टर की कौन सी चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए इंटरव्यू में जाने से पहले। तो सारी चीजें आपको पूरा एक पैकेज इस वीडियो में मिलने वाला है। तो चलिए अभी ज्यादा टाइम ना लेते हुए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं, वहां से जाकर डिटेल में देखते हैं HDFC bank की इस जॉब्स के बारे में 2024 में जो आप अप्लाई करने वाले हैं। तो चलिए अभी वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो देखिए अभी हम कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो यहां पर दोस्तों HDFC bank की जॉब के बारे में जानने से पहले मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन देना चाहता हूं। अगर आप एक फ्रेशर कैंडिडेट हैं और आप चाहते हैं किसी अच्छी से अच्छी टेक कंपनी में भी जॉब करना, तो दोस्तों आपके लिए एक बिग अपॉर्चुनिटी है। अगर आप कोडिंग या डेटा साइंस जैसी जॉब्स करना चाहते हैं, ठीक है, तो यहां पर आपके लिए गीक्स फॉर गीक्स एक कॉन्टेस्ट लेकर आया है, जॉबाथॉन 29 हायरिंग चैलेंज, ठीक है। तो अगर आप एक फ्रेशर कैंडिडेट हैं, यहां पर आपको सिर्फ इसको कंप्लीट करना है, यहां पर रजिस्टर करना है, ठीक है। रजिस्टर करने के लिए आपको यहां लॉग इन टू रजिस्टर पर क्लिक करना है, ठीक है। Then अगर आप इस कॉन्टेस्ट को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका रिज्यूमे यहां पर कई अच्छी अच्छी रेप्यूटेड कंपनीज के साथ यहां पर जो कि टेक कंपनीज होंगी उनके साथ शेयर कर दिया जाएगा, जिनके बेसिस पर फिर आपको आगे जॉब्स मिल सकती हैं एंड आपको उसके लिए इंटरव्यू की एंड फर्दर सारी कॉल्स आ सकती हैं, ठीक है। तो इसके लिए अभी जाकर लिंक इसका मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप इसके लिए भी रजिस्टर कर सकते हैं अगर आप टेक जॉब्स में इंटरेस्टेड हैं। बाकी इसमें कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं और यहां पर आपको बताया गया है, देखिए यहां पर फोर पार्ट्स होंगे इसमें, जैसे कि थ्री डीएसए कोडिंग प्रॉब्लम्स होगी, इसके मार्क्स बताए गए हैं, प्रोग्रामिंग लॉजिक हो गए five MCQ and five MCQ logical reasoning के एंड फाइव एमसीक्यू यहां पर हो गए क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के, ठीक है। और यहां पर सिर्फ इंडिविजुअल पार्टिसिपेशन अलाउड है इस जॉब अथन के लिए। तो बाकी आप सारी चीजें यहां से खुद रीड कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है जैसे मैंने आपको पहले भी बता दिया। और इसकी जो डेट रहने वाली है देखिए फ्रॉम ट्वेंटी फर्स्ट जैन, ट्वेंटी फर्स्ट जैन को ये एट पीएम से लेकर टेन थर्टी पीएम के बीच में आपका एक कॉन्टेस्ट चलने वाला है, ठीक है। तो अभी जाइए, बिग अपॉर्चुनिटी है, अगर आप टेक जॉब लेना चाहते हैं तो अभी जाकर रजिस्टर कर लीजिए। तो चलिए अभी हम बात करते हैं कि अगर आप HDFC bank में जॉब लेना चाहते हैं बैंकिंग सेक्टर में तो वो कैसे अप्लाई करना है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना चाहते हैं HDFC bank में जॉब लेना चाहते हैं तो वो क्या प्रोसेस रहने वाला है, फिर मैं आपको ऑफलाइन बताऊंगा and interview and all related things आपको सारी क्लियर करूंगा, ठीक है। सबसे पहले देखिए ऑनलाइन मैं आपको कहां से बताने वाला हूं, यहां पर कुछ भी स्कैम या फ्रॉड नहीं है, आपको मैं एचडीएफसी की ऑफिशियल वेबसाइट से जेन्युइन तरीके से अप्लाई करने के बारे में बताने वाला हूं, ठीक है।
और यहाँ पर देखिए जैसे आप नीचे मैंने लिंक दिया हुआ है इस वेबसाइट का भी, डायरेक्टली कैरियर्स पेज पर आपको जो लेकर आ जाएगा। तो उसे जैसे आप ओपन करेंगे आपके सामने ये सारा इंटरफेस आ जाएगा जहां पर आपको HDFC bank की ये जॉब्स दिखाई गई हैं। तो अब आपका क्वेश्चन होगा कि सर हम कैसे, जहां पर देखिए कई लोकेशंस के लिए हैं, पंजाब के लिए, मल्टीपल लोकेशन के लिए, जम्मू एंड कश्मीर के लिए, मध्य प्रदेश के लिए, यूपी के लिए, ठीक है। तो लेकिन आपको आपकी लोकेशन के लिए कैसे जॉब पता चलेगी, आपकी नियर बाय ब्रांच के लिए कैसे जॉब के बारे में पता चलेगा, तो वो आपको क्या करना है, देखिए यहां पर सबसे पहले जाना है सिलेक्ट डिपार्टमेंट आप कर सकते हैं, लेकिन हमें इसको नहीं करना है, हमें लोकेशन पर जाना है, ठीक है। जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे थोड़ी सी लोडिंग ले सकता है, ठीक है, क्योंकि यहां पर अभी इसके कैरियर पेज पर बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, ठीक है। यहां पर आपको सारी ब्रांचेस मिल जाएंगी। अब इसमें जो न्यू अपडेट हुई है, पहले क्या होता था कि यहां पर वन बाय वन इतनी ज्यादा क्लैरिटी से यहां पर ब्रांचेस को नहीं दिखाया जाता था, जो मैंने पहले वीडियोस बनाई थी लास्ट ईयर में, लेकिन 2024 में इन्होंने इस वेबसाइट को क्या किया है, इसको अपग्रेड किया है, तो जाकि आपके लिए अप्लाई करने के लिए जो चीजें यहां से आसान हो पाए, ठीक है। तो यहां पर जैसे देखिए मैं कोई ब्रांच देख लेता हूं जो कि मुझे चाहिए, जैसे मैंने देखिए ये वाली ब्रांच को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो आप अपनी नियर बाय ब्रांच को यहां से फाइंड कर सकते हैं जो भी आपके लोकेलिटी का यहां पर नेम बनता है, ठीक है। तो हम यहां पर इस पर टिक कर लेते हैं, हमने यहां पर टिक कर लिया। उसके बाद आप अपना एक्सपीरियंस चूज कर सकते हैं कि आप फ्रेशर हैं या फिर आपका एक साल का एक्सपीरियंस है, दो साल का, तीन साल का, चार साल का, ठीक है। तो आप उस तरीके से देख सकते हैं। जैसे मैं फ्रेशर हूं, मैंने फ्रेशर को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। और उसके बाद टू में मैं यहाँ पर फ्रेशर हूं तो कुछ भी नहीं आएगा। और एम्प्लॉय टाइप आप सिलेक्ट कर सकते हैं, अगर आपको परमानेंट सेल्स के लिए चाहिए या फिर परमानेंट चाहिए, लेकिन हम इसे छोड़ देते हैं, हमको सारी जॉब्स देखनी है जो इस ब्रांच में अवेलेबल होंगी। तो देखिए इस तरीके से जब आप अपनी ब्रांच को यहाँ पर चूज करेंगे, ठीक है, आपको सिर्फ एक ब्रांच को चूज नहीं करना है, आपकी नियर बाय जितनी भी ब्रांचेज आती हैं, कुछ चार पांच या छह ब्रांचेज को आप यहाँ पर फाइंड करके उन सभी को यहाँ से टिक कर लेना है, ठीक। जैसे देखिए आप टिक कर लेंगे, उसके बाद सर्च करेंगे तो आपके सामने देखिए फिर यहाँ पर जितनी वैकेंसीज वहां पर अवेलेबल होंगी जिस लोकेशन के लिए, वो आपको यहां से शो कर जाएंगी, ठीक है। तो देखिए मैक्सिमम वैकेंसीज ऐसी होती हैं, ज्यादातर ब्रांचेज में मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगते हैं, ठीक है, तब आपको ज्यादा वैकेंसीज दिखाई देंगी। लेकिन अगर आप फ्रेशर हैं तो आपके लिए भी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है कि हो सकता है आपकी नियर बाय ब्रांचेज में आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल हो, ठीक है। लेकिन फ्रेशर ऑफलाइन कैसे अप्लाई करेगा वो मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो में बने रहिए, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको सर्च करना है, अगर आपको वैकेंसी मिल जाती है फ्रेशर के लिए या फिर एक्सपीरियंस के लिए, देन आपको उसको अप्लाई कैसे करना है। देखिए जैसे हमें यहाँ पर मिल गई रिटेल ब्रांच बैंकिंग की जॉब है करंट अकाउंट सेल्स में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे थोड़ी सी लोडिंग लेगा, जैसे मैंने आपको बताया ना अभी इसकी अपडेट चल रही है। तो यहाँ पर देखिए आपको बताया गया डिपार्टमेंट कौन सा है, जॉब किस डेट को पोस्ट की गई थी, और उसके बाद यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस रेंज कितनी मांगी गई है, यहाँ पर थ्री टू फाइव ईयर्स की मांगी गई है, ठीक है। तो बाकी आप जिस तरीके से आप सर्चेस करेंगे तो उस तरीके से यहाँ पर फिल्टर करके आपको जॉब्स दिखाई देंगी। तो यहाँ पर देखिए आपको ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटीज दिखाई दे जाएंगी, एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, यहाँ पर बैचलर डिग्री, मास्टर डिग्री, ठीक है। और आपका वर्क एक्सपीरियंस कहाँ से मांगा गया है, बीएफएसआई सेक्टर से, रोल आपका फ्रेशर, सेल्स, ठीक है। और यहाँ पर ईयर ऑफ एक्सपीरियंस देखिए आपको बताया गया है, अगर आप फ्रेशर भी हैं तो तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए आपको ये सारी चीजें बताई गई होंगी कि रिपोर्ट आपको किसको करना है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखिए आप इस जॉब के लिए यहाँ पर आपको लगता है कि आप फिट हैं, ठीक है, आपको यहाँ पर आपने इतने ईयर्स का आपको एक्सपीरियंस है या फिर आप फ्रेशर हैं, आपने अपने अकॉर्डिंग जॉब को फाइंड कर लिया, तो देन आपको यहाँ पर अप्लाई फॉर दिस जॉब पर क्लिक कर देना है। देन उसके बाद आपको देखिए यहाँ पर साइन अप करना पड़ेगा, क्योंकि आपका पहले से यहाँ पर अकाउंट नहीं है। अपनी ईमेल आईडी डालिए, उसके बाद पासवर्ड बनाइए, कंफर्म पासवर्ड कीजिए।
देन आप आगे सारी डिटेल आपसे पूछी जाएगी, आप अपने गूगल से भी यहाँ पर साइन अप कर सकते हैं, तो आपसे सारी डिटेल पूछी जाएगी। चलिए मैं गूगल से इसको साइन अप करके आपको सारी चीजें दिखाता हूँ। तो चलिए मैंने इस यहाँ पर अपनी जीमेल से इसको कर लिया साइन इन। जैसे देखिए आप यहाँ पर अपने गूगल से साइन इन करेंगे तो उसके बाद आपके सामने ऐसे इस तरीके से मेल आ जाएगी कि अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट कर लीजिए, आपके यहाँ पर साइन इन हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए इतनी ज़्यादा जॉब्स अवेलेबल हैं। अब जब आपको दोबारा से अपनी उस जॉब को ढूंढ लेना है, मैं वैसे रैंडमली किसी जॉब को उठा लेता हूँ, जैसे हमने इसको ओपन कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर फिर जब इस अप्लाई फॉर दिस जॉब पर आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपके सामने जो इंटरफेस आएगा वो कुछ इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना रिज्यूमे अपलोड करना है। रिज्यूमे आपका जो अपडेटेड होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक ही रिज्यूमे को आप हर जॉब के लिए अप्लाई करी जा रहे हैं। फिर कैंडिडेट्स कहते हैं कि सर हमारी प्रोफाइल कहीं पर शॉर्टलिस्ट नहीं हो रही है। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो रिज्यूमे होता है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपको कहीं पर भी जॉब दिलवाने के लिए। तो मैंने एक स्पेशली वीडियो बनाई हुई है इस पर रिज्यूमे की कैसे बनाना है आपको बैंकिंग एक जॉब के लिए, बैंकिंग रिज्यूमे आपका कैसे होना चाहिए जो इफेक्टिव लगे और आपको कहीं पर जॉब मिल सके, ठीक है। तो उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप वहां पर जाकर उसको भी इस वीडियो को देखने के बाद वॉच करके वैसा रिज्यूमे बनाने के बाद फिर ही आपको यहां पर इसके लिए अप्लाई करना है और अपने रिज्यूमे को अपलोड करना है, ठीक है। क्लियर यहां तक। देन उसके बाद आगे आपको अपने बायोग्राफिकल डिटेल्स होगी, कॉन्टैक्ट एड्रेस, वर्क एक्सपीरियंस अगर आपका कोई है, देन उसके बाद एजुकेशन की डिटेल, पर्सनल आइडेंटिटी और उसके बाद बाकी salary payment and miscellaneous and disability. तो ये सारी चीजें आपसे पूछी जाएंगी। तो ये जैसे आप सभी चीजों को फिल कर देंगे फिर आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी एंड आप अपनी एप्लीकेशन को यहाँ से ट्रैक भी कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर जाएंगे एप्लीकेशन पर, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अभी तो मैंने कोई भी यहाँ पर एप्लीकेशन के लिए अप्लाई नहीं किया है, लेकिन यहाँ पर आपको रोल पता चल जाएगी, कौन सी स्टेज पर वो पहुंचा है, वो सारी चीजें आपको पता चल जाएंगी। प्रोफाइल आपको यहाँ से कंप्लीट करनी है। जैसे देखिए मेरी यहाँ पर प्रोफाइल शो कर रही है, तो मुझे सारी ये प्रोफाइल अपनी बनाकर रखनी है, तो जब भी फिर मैं जॉब के लिए अप्लाई करूंगा मुझे बार बार ये डिटेल्स फिल करनी नहीं पड़ेंगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहां पर करना है ऑनलाइन जॉब के लिए अप्लाई HDFC bank में, ठीक है। तो यहां पर देखिए जब भी मैं बताता हूं कि बैंकिंग सेक्टर में कैसे हमें जॉब लेनी है किसी भी बैंक में, तो मैं साथ में ये जरूर बताता होता हूं कि हमें अगर ऑफलाइन अप्लाई करना है तो वो कैसे करना है, क्योंकि देखिए ऑनलाइन में कई बार ऐसा हो सकता है कि यहां पर कुछ चांसेस है कि आपको आपकी प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट हो, कहीं पर रिक्रूटमेंट देखी जाए, वहां पर आपकी प्रोफाइल मैच करे, फिर आपको कॉल आए, देन आपकी जॉब लगे, ठीक है। लेकिन अगर आप ऑफलाइन मोड से खुद जाकर वहां पर रिज्यूमे दें तो वो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल रहता है, वहां पर आपको जल्दी अच्छे तरीके से जॉब मिल सकती है। तो इससे पहले देखिए मैं भी एक जो एनबीएफसी कंपनी है उसमें मैं फॉर्मर एम्प्लॉय रहा हूं, ठीक है, जो मेरी लास्ट कंपनी थी, तो मुझे भी वहां पर वॉक इन जाकर ही मैंने रिज्यूमे दिए थे बहुत सारी जगह पर, तो मुझे वहां से कॉल आ गई थी, मुझे बैंक से भी कॉल आई थी, लेकिन मैंने उसको चूज किया था, ठीक है। वो मेरे कुछ खुद रीजन थे, ठीक है, वो मेरे घर के नियर बाय था, मैंने उसको चूज कर लिया। तो इस तरीके से देखिए आप अगर अगर एक फ्रेशर हैं, ठीक है, तो आपको ऐसा नहीं करना है कि आप रिज्यूमे देने जाने से यहाँ पर आप झिझक रहे हैं, ऐसा आपको नहीं करना है। आपको कैसे जाना है, सिंपली जो मैंने आपको रिज्यूमे बनाना सिखाया उस वीडियो में, जैसे आप उसे वॉच कर लेंगे बाद में, उसको आपको अपने अकॉर्डिंग बनाकर देन आपको उसके बाद क्या करना है, उस रिज्यूमे को लेकर जाना है अपनी नियर बाय पांच दस ब्रांचेज में आपको विजिट करना है, ठीक है।
तो वो कोई भी ब्रांच हो सकती है किसी भी बैंक की, एचडीएफसी की है तो वेल एंड गुड है, अगर और कोई बैंक्स भी हैं उनकी ब्रांचेस में आपको जाकर विजिट करना है, ठीक है। वहां पर जाकर आपको उनसे बात करनी है कि क्या सर यहाँ पर कोई जॉब की वैकेंसी है, मुझे जॉब के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। या फिर आप कह सकते हैं मुझे मैनेजर से मिलना है, ठीक है। जब आप उनसे मिलेंगे, वो आपसे बात करेंगे, तो आपको उनको कहना है कि सर ये मेरा रिज्यूमे है, मुझे जॉब की रिक्वायरमेंट है, क्या मैं यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर सकता हूँ, अगर कोई वैकेंसी है तो मुझे बताइए, ठीक है। आपको बिल्कुल फॉर्मल वे से बात करनी है और आपको फॉर्मल ड्रेस में जाना है, ठीक है। ये चीजों का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि देखिए वैसे आप कैजुअली भी जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कमेंट्स आते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन अगर आप फॉर्मल में जाएंगे आपका इंप्रेशन अच्छा पड़ने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर भी देखिए दो क्वेश्चंस आते हैं, दो कमेंट्स ज्यादा आते हैं। हम सर ब्रांचेस में गए थे, हम दो तीन पांच ब्रांचेस में गए, लेकिन वहां पर उन्होंने कह दिया यहाँ पर तो कोई वैकेंसी ही नहीं है। देखिए वैसे तो अगर आप फ्रेशर हैं तो एज ए फ्रेशर आपको स्ट्रगल करना ही पड़ेगा। मैं क्यों जॉब की इतनी इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, क्योंकि मैंने भी एज ए फ्रेशर बहुत ज्यादा स्ट्रगल पहले किया था जॉब को लेने के लिए, ठीक है। तो यहां पर आपको, आप जितनी ब्रांचेस में जा सकते हैं वहां पर जाइए, ठीक है, वहां पर अपने रिज्यूमे दीजिए। अगर वहां पर वैकेंसी नहीं है आपको एक्सपीरियंस मिलेगा, ठीक है। लेकिन मैं इसका सोल्यूशन आपको बता रहा हूं, ऐसा ही नहीं कह रहा हूं कि आपको जाते रहना है, आपको जॉब मिली जाएगी। आपको क्या करना है, तब अगर कहें नहीं है तो उससे बात कीजिए कि सर आपका हेड ऑफिस कहाँ है इस ब्रांच का, मैं चाहता हूं कि मैं वहां पर जाकर एक बार एचआर से मिलूं, उन्हें अपना रिज्यूमे दे दूं, ताकि जब भी वहां पर वैकेंसी आए तो वो मुझे यहां पर क्या करें, मुझे कॉल आउट करें, मुझे उसके लिए बुलाएं, तो उसके बाद मैं वहां पर फिर जॉब के लिए आगे जा सकूं, ठीक है, फर्दर सारी चीजों को कर सकूं, ठीक है। तो आपको ये चीजों का ध्यान रखना है, ठीक है। जब आप एचआर के पास जाने के लिए आपको अप्रोच करनी है, अगर वहां पर उस ब्रांच में नहीं है, इसी तरीके से अगर आप पांच दस ब्रांचेज में यहां पर जाते हैं तो आपको कहीं ना कहीं से कॉल डेफिनेटली आएगी, ठीक है। तो ऑफलाइन अप्लाई करने के लिए ये प्रोसीजर है। ये सिर्फ HDFC bank के साथ में मैंने आपको सारी बैंक्स का बता दिया, इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि आपको पैकेज वीडियो में पूरा ही मिलने वाला है, ठीक है। और यहां पर अगर बात करते हैं अब इंटरव्यू की, सिलेक्शन जिसकी वजह से देखिए बहुत सारों की नहीं हो पाती है फर्स्ट लेवल पर ही। आपकी कई बार तो क्या होता है वैकेंसी भी होती है, मैनेजर आपको वैसे नहीं बताता है, लेकिन वो आपकी इंटरव्यू कर लेता है बातों बातों में ही। तो वो कौन से क्वेश्चन होते हैं, देखिए वो क्वेश्चन होते हैं, वो आपसे पूछेंगे कि आपका अभी फ्यूचर क्या प्लान है, क्या आप किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं, आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। कई बार आप कह देते हैं कि हाँ सर मैं प्रिपरेशन कर रहा हूं, आपको लगता है शायद ये चीज बेस्ट वहां पर साबित होगी कि आप कहीं पर प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप मेहनत कर रहे हैं। लेकिन देखिए कोई भी यहाँ पर बैंक ऐसा नहीं चाहेगी कि ये बंदा हमारे साथ वर्क करे, हम इसको काम सिखाएं, उसके बाद जब इसकी गवर्नमेंट जॉब लग जाए हमें छोड़ के चले जाए। वो आपसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, अगर आपकी कल को गवर्नमेंट जॉब लग जाती है तो क्या आप इसको छोड़ के चले जाएंगे कंपनी को, तो आप कहेंगे हाँ सर फिर तो वही करना पड़ेगा, तो वो आपको रिजेक्शन मिल जाएगी। एंड एक क्वेश्चन और कि क्या आप अब्रॉड जाने के आगे आपके कोई प्लान्स हैं, आप कह सकते हैं अभी तो सर नहीं है, आप आपने ऐसा कह दिया अभी तो कोई प्लान नहीं है, तो शायद हो भी बन भी रहा है। आपको ऐसा वहां पर कहना है कि नहीं प्लान है, गवर्नमेंट जॉब का कुछ नहीं कर रहे हो, ठीक है, आप हिडन में कर सकते हो, वो कोई इशू नहीं है, लेकिन वहां पर नहीं बतानी है तब ये चीजें। और उसके बाद थर्ड चीज देखिए आपसे वो ये कह सकते हैं कि क्या आप फील्ड वर्क कर सकते हैं, क्या आप सेल्स की जॉब कर सकते हैं, आप टारगेट्स को पूरा कर पाएंगे। कई वहां पर पूछने लग जाते हैं अच्छा सर टारगेट्स कैसे होंगे, सेल कैसे, बाहर तो नहीं जाना पड़ेगा, सारा दिन बाहर तो नहीं घूमना पड़ना है। तो ये चीज आपकी नेगेटिव इंपैक्ट होगी, क्योंकि देखिए बैंकिंग का काम आज सारे का सारा ना सेल पर ही डिपेंड हो गया है। वहां पर टारगेट्स भी होते हैं, सेल्स भी होते हैं। अगर आप मैनेजर लेवल पर भी बैठे हैं या फिर कैशियर भी बैठे हैं, कहीं पर भी बैठे हुए हैं, तो आपको टारगेट तो कंप्लीट करने ही पड़ेंगे, आपको सेल की जॉब करनी पड़ेगी, साथ में प्रोडक्ट्स को पिच तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इन सभी चीजों से भी डरना नहीं है, ठीक है, ये चीज क्लियर। तो देखिए इस तरीके से आपको ये कुछ चीजों का ध्यान रखना है, कुछ ये क्वेश्चंस हैं। बाकी मैंने देखिए कुछ इससे रिलेटेड कुछ स्किल्स जो आपके अंदर होनी चाहिए बैंकिंग जॉब के लिए, उस पर भी वीडियो बनाई हुई है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कुछ ये तीन चार जो मेन इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं जिनको आप वॉच कर लीजिए अगर आप चाहते हैं आने वाले टाइम में आपको बैंकिंग सेक्टर में जॉब को करना है और आप बैंकिंग सेक्टर में अपने कैरियर को बनाने की सोच रहे हैं, तो उन वीडियोस को भी जरूर वॉच कर लीजिएगा। तो बाकी ये वीडियो में कंप्लीट मैंने डिटेल आपको बता दी है। सबसे पहले मैंने आपको यह बताया कि अगर आप चाहते हैं टेक जॉब लेना तो उस कॉन्टेस्ट के बारे में मैंने आपको बताया, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। देन मैंने आपको बताया कि अगर आप HDFC bank में ऑनलाइन जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो कैसे करना है। थर्ड चीज मैंने बताई आपको कि यहाँ पर ऑफलाइन जॉब के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं HDFC bank में एंड ऑल अदर बैंक्स में, ठीक है, सारी ब्रांचेस में, तो वो चीज आपको बता दी। देन थर्ड मैंने रिज्यूमे के बारे में बताया, फोर्थ मैंने कुछ क्वेश्चंस बताए हैं और उसके बाद लिंक वीडियोस की सारी डिस्क्रिप्शन में है, आप उन चीजों को वॉच कर लेना, ये आपके बैंकिंग कैरियर में बहुत ही ज्यादा हेल्प आउट करने वाली है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यार एक बार लाइक करके और कमेंट करके जरूर बता देना, क्योंकि हमें भी वीडियो के एनालाइजिंग करने में और वीडियो बनाने में मेहनत लगती है, तो हमें भी मोटिवेशन मिलती है कि हम आपके लिए ऐसी और वीडियोस लेकर आ सकें। और अगर चैनल अब तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब करके रख लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए आने वाले टाइम में ऐसी वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए अब जल्दी मिलते हैं ऐसी और भी नेक्स्ट वैल्यूएबल वीडियोस के साथ, तब तक के लिए आप सभी को अलविदा।